नमस्कार, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, स्वागत है आपका हमारे ड्रीम एजुकेशन पॉइंट में। बात करते हैं हम डेली current affairs की। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन, हाल ही में किस देश ने घोषणा की है कि वह भारत देश को कोविड नाइन्टीन संकट की प्रतिक्रिया के रूप में पैंतीस सौ करोड़ रुपए की ऋण सहायता प्रदान करेगी? चीन, पाकिस्तान, जापान, बांग्लादेश। आपको बता दें जो इसका राइट आंसर है वो है जापान। जापान सरकार ने घोषणा की है कि वह भारत को कोविड नाइन्टीन संकट की प्रतिक्रिया के रूप में पैंतीस सौ करोड़ रुपए की ऋण सहायता प्रदान करेगी। ये ऋण भारत द्वारा आपातकालीन निधि के रूप में प्राप्त किया जा रहा है। नई दिल्ली में जापान अंतर्राष्ट्रीय सहयोग एजेंसी द्वारा ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए गए थे। तो बढ़ते हम सेकंड क्वेश्चन की ओर। हाल ही में किस राज्य के कुडप्पा जिले के खुदाई के दौरान रेनाटी चोल युग के एक दुर्लभ शिलालेख की प्राप्ति हुई है? आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु। ये दुर्लभ शिलालेख जो डोमोलाइट चट्टान का एक टुकड़ा है वो आंध्र प्रदेश से प्राप्त हुआ है। कहाँ से प्राप्त हुआ है? आंध्र प्रदेश से। इसका राइट आंसर क्या है? आंध्र प्रदेश। ये शिलालेख आठवीं शताब्दी के आसपास का बताया जा रहा है। तो हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सुप्रीम कोर्ट ने टेलीकॉम कंपनियों को अपना एजीआर बकाया चुकाने के लिए कितने साल का समय दिया है? ऑप्शन ए सात साल, बी आठ साल, सी पाँच साल और डी दस साल। तो इसमें जो राइट आंसर है वो है दस साल। सुप्रीम कोर्ट ने एक सितंबर 2020 को टेलीकॉम कंपनियों को बड़ी राहत दे दी है, जिसके अंदर सुप्रीम कोर्ट ने एयरटेल, वोडाफोन, आइडिया को एजीआर भुगतान करने के लिए दस साल का समय दिया है। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ऑस्ट्रेलिया ने भारत के साथ व्यापारिक रिश्ते को मजबूत बनाने हेतु पूर्व क्रिकेटर मैथ्यू हेडन और भारतीय मूल की किस राजनीतिज्ञ को अपना व्यापार दूत नियुक्त किया है? भारतीय मूल की किस राजनीतिज्ञ को? जो इसका राइट आंसर है वो है लीसा सिंह। अब लीसा सिंह नाम सुनते ही अपने को लगता है कि ये पुरुष है, तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ये पुरुष नहीं है, लीसा सिंह एक महिला है। ऑस्ट्रेलिया ने भारत के साथ व्यापारिक रिश्ते को मजबूत बनाने के लिए पूर्व क्रिकेटर मैथ्यू हेडन और भारतीय मूल की राजनीतिज्ञ लीसा सिंह को अपना व्यापार दूत नियुक्त किया है। जो ये लीसा सिंह है वो एक भारतीय मूल की राजनीतिज्ञ है, लेबर पार्टी की पूर्व सीनेटर भी रह चुकी है ये लीसा सिंह। तो हम बात करते हैं हम आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की। वित्त मंत्रालय के अनुसार अगस्त 2020 में जीएसटी का कितना संग्रह किया गया है? जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी छियासी हज़ार चार सौ उनचास करोड़ रुपए। वित्त मंत्रालय ने कहा है कि सकल माल एवं सेवा कर जीएसटी संग्रह अगस्त महीने में छियासी हज़ार चार सौ उनचास करोड़ रुपए रहा। ये लगातार दूसरा महीना है जब जीएसटी संग्रह कम हुआ है। तो हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। विश्व नारियल दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? 10 अगस्त, 12 अगस्त, 2 सितंबर, 15 जनवरी।
तो जो इसका राइट आंसर है वो है दो सितंबर। दो सितंबर को विश्व नारियल दिवस मनाया जाता है और नारियल के बहुत सारे अनेकों फ़ायदे हैं, वो हम लगभग सभी जानते हैं। बात करते हैं हम आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की। सुप्रीम कोर्ट ने किस मंदिर की शिवलिंग में पंचामृत चढ़ाने पर रोक लगाई है? तो इसका जो सही ऑप्शन है, सही उत्तर है, वो है ऑप्शन बी महाकालेश्वर मंदिर। सुप्रीम कोर्ट ने उज्जैन में स्थित प्राचीन महाकालेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? उज्जैन के अंदर ये स्थित है महाकालेश्वर मंदिर। इसके शिवलिंग में हो रहे शरण को रोकने के लिए कई निर्देश जारी किए गए हैं, यानी कि बहुत सारे निर्देश जारी किए गए हैं। और इस निर्देशों के अंदर ये जारी करने का ये कि उसका जो शिवलिंग को मतलब बचाया जा सके, जो उसका शरण हो रहा है, उसके लिए निर्देश जारी किए गए हैं। तो हम बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। केंद्र सरकार ने समूह ग की नौकरियों में निम्न में से कितने नए खेलों को शामिल कर उनको स्पोर्ट्स कोटा के तहत नौकरी देने की घोषणा की गई है? तो ये हैं 20 नए खेल, यानी कि 20 नए खेलों को इसमें शामिल किया गया है। केंद्र सरकार ने समूह गे यानी कि ग्रुप गे की सीधी भर्ती के लिए 43 खेलों की सूची में 20 नए खेल शामिल किए हैं। इसमें मलखम, रग्बी, रस्साकशी, बॉसबॉल, बास्केटबॉल, पैरालिंपिक एवं पैरा एशियाड खेल भी शामिल हैं। बात करते हैं हम आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की। हाल ही में नए चुनाव आयुक्त के रूप में किसने अपना कार्यभार संभाल लिया है? राहुल सचदेवा, विमल त्यागी, अशोक कुमार, राजीव कुमार। तो इसका जो ऑप्शन सही है वो है option number D, Rajiv Kumar. Ashok Lavasa के स्थान पर चुनाव आयुक्त बनाया गया है राजीव कुमार को। लवासा एशियाई विकास बैंक के उपाध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं। हम बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। रक्षा मंत्री Rajnath Singh Shanghai corporation organisation SCO के सदस्य देशों की बैठक में हिस्सा लेने के लिए निम्न में से किस देश के लिए रवाना हो गए हैं? नेपाल, जापान, रूस और चीन। आपको बता दें कि जो इसका राइट आंसर है वो ऑप्शन सी, रूस के लिए रक्षा मंत्री Rajnath Singh Shanghai corporation organisation के सदस्यों की बैठक के में हिस्सा लेने के लिए रवाना हो चुके हैं। Thank you. अगर आपको ये हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं और शेयर करें। मिलते हैं हम कल नेक्स्ट वीडियो के साथ में और नए current affairs के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू.